नमस्कार दोस्तों मैं कुनाल कालवा आपका अपने इस चैनल में बहुत वह स्वावेट रखता है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे विच इस दा प्लैनेट आफ लव इन अस्टोलजी देखे हम सब जानते हैं कि लव इन अस्टोलजी की जब भी बात करते हैं होगा ना बताता हूं कि फरक क्या है वीनस के और बख्ती के उसका देखी होता क्या है कि वीनस एक पूरा जिससे कहते हैं complete package है प्यार आपको जुपिटर में भी होगा तो जुपिटर में आपके थोड़े से moral values जो प्यार होगा जिससे उस से आप रिस्पेक्ट उसकी जादा करेंगे, रिस्पेक्ट की दरफ जादा जाएगा, तो चांसे तर जुपिटर विज्टम से रिलेटिड आपको प्यार की सारी खूबलिया उसमें दिखेंगी, शनी से होगा तो हो सकता है आपको अपनी एस से जादा किसी बड़ी से प्यार हो, तो फीलिंग्स जो हमारे बॉड़ी के अंदर जो जिससे रिलेटिड होती है वो वीनस से होती है, तो वीनस के अंदर आटोमेटिकली जिससे हम कहते हैं कि हमारे अटोमेटिकली जिससे हम कहते हैं कि हमारे अंदर आ जाती है, या हम को दूसरे की शाइनिंग की तरफ एट्रेक् के लिए प्यार का package बनता है प्यार के लिए अच्छा है और Venus एक significator है शादी का भी किसी की शादी नहीं हो रही है बड़े time से अठकी पड़ी है जो नहीं feelings बन रही वीनस की दशा आते ही वो जिसे हम कहते हैं कि उसके अंदर feelings जागेंगी automatically फोड़े emotions जागेंगे तो वो प्यार की तरफ जो सखत था या थी वो automatically प्यार की तरफ नर्मता आएगी प्यार की तरफ खिचेगी तो जिसे हम कहते हैं कि यह जो complete package मिलेगा वो आपको सिरफ वीनस के अंदर मिलेगा आप सजेंगे आप के अंदर जिसे हम कहते हैं एक heat आएगी एक warm तड़ेगी heat आएगी heat heat is not warm heat आएगी तो वीनस को इसलिए माना जाता है कि वीनस के अंदर एक attraction है और वीनस को इसलिए बोला गया कि ये प्यार का जिसे हम कहते हैं प्लैनेट है अब इसमें थोड़ी सी एक चीज और जोड़ा होगा कि प्यार का एक प्लैनेट होता है मून भी देखिए मून का जो प्यार होता है वो मून का प्यार एक जिसे हम कहते हैं कि ममता वाला प्यार होता है कि फीलिंग्स एक अलग त अगर उस relation में emotional support नहीं है तो वो रिलेशन का तूटना बहुत चल्दी असान है Venus का मतलब होगे कुछ नया चाहिए अगर एक relation में सिरफ Venus ही है और Moon नहीं है तो होगा क्या कि आप बहुत जल्दी बोर हो जाएंगे अपने Partner से आप आगे बढ़ने का सोचेंगे आपको नया कुछ चाहिए होगा तो जो नया कुछ रोज चाहिए वो वीनस है ब्रैंड उतर वीनस जैसे एपल में नया फोन आते रहते हैं और आपकी कभी भी च्छाएं पूरी नहीं होगी लेटेस मॉडल लेटेस मॉडल मून जो होगा वो आपको जिसे हम कहते हैं ना मून का जो प्यार होगा वो आपको सपॉर्ट देगा Emotions कि कभी आप दुखी हैं आप परिशान हैं तो जो कढ़ना देगा वो मून देगा आपके आशु जो पोचेगा मून देगा अगर आपको प्यार आखों से हो रहा है, किसी की आखों से प्यार हो रहा है, किसी की चहरे से प्यार हो रहा है, तो समझ लेजिए हम मून वाला प्यार है और सिर्फ फिजिकल एट्रेक्शन से हो रहा है जिमिंग बॉड़ी से हो रहा है या किसी तरीके से हो रहा है तो वो वीनस वारा प्यार है किवर हमें किसी के शूज, किसी की गाड़ियां, किसी की घड़ियां, किसी के जैसे हम कहते हैं, असेसरीज, किसी का चलने का तरीका, या किसी का बैठने का तरीका, लॉंग लेग्ज, जब भी हमें ये वाला प्यार होना, तो समझ लीजे कि ये जो प्यार की शुरुवात है, आगे जाकि ये मून वाला लव हो सकता है, मगर इसकी जो शुरुवात है, वो ये समझ लिजे, कि वीनस अभी है, और किसी की अगर केरिंग नेचर है, किसी का आपको सपोर्ट करना, किसी की आपको हेल्प करना, किसी का मुस्कुराना किसी के मुस्कुराने से आपको प्यार हो जाता है तो ये जो प्यार हो गया है ये समय दीजिए ये मून बना प्यार हो गया तो ये थी कुछ इंफरमेशन जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है ये दोनों प्यार में फरक क्या है वीनस का प्यार और मून का प्यार तो कोशिश कीज़े ऐसा प्यार हो जिसके अदर वीनस और मून दोनों इंक्लिूड हो डेटा उबर्स होती है बहुत सार चीज़े होती है अगर यह प्यार आपको मिलता है तो समय ढीज़े आपकी खिसमत अच्छी है सिर्फ मून के प्यार के अंदर attraction कम होती है, affection होता है, आप उसकी तरफ खिचते हैं, मगर अगर आपकी Venus planet में जिसे हम कहते हैं कि activate है, तो फिर आपकी जो जिसे हम कहते हैं कि भटकना आपका चालू गएगा, इसमें कई planets होते हैं मुझे सपोर्ट करते हैं, जैसे राहू हो गए वेनस को और पावर देगा, तो यह कहीं न कहीं भूम के कानी कच्छोर पहुंच जाएगी, तो आपको confuse नहीं करना, और वीडियो के तूँज को मैं और clear करता जाओंगा, इस्ता इस्ता, जैसे मैं और data बद के ओपर वीडियो बनाओंगा, तो आपको तोड़ा सा और clear होता जाओ, फिलाल आपसे अलवीदा लेता हूं, जल्दी मिलता हैं नई वीडियो के साथ, तब हुँ खीडियो के साथे।